ततकालिन समय का 22-24 राज्यहुर का बीजमा तथा सकिम, भुटान, बंगाल, कुमाउ, गडवाल, तिबबत, सीन तथा अंग्रेज हुरु संग्न समेत, लड़ाईं गरेको नेपाल को गउर अपुन इतिहांस को गर्भीलो साक्षे, मक्वान पूरको यो चीशा पानी गड़ी, यो गड़ीमा ततकालिन नेपाली फाउजले, तिबबत, सीकिम, भुटान जस्ता देशलाई, लड़ाई मा हराईर, बिरतर पस्तूद गरेको थुप् आएको चीन रह तिबबत को अत्या धुनिक हतियार सहितको विशाल सम्मित्य सेना संग बीरता पूर्भक लड़ेको नेपाली गुर्खाली सेना को इतिहांस, देशमा भएका दरजनू बड़ी गड़ी तथा किल्ला मदे सबई बंदा धेरेई, अतिहांसिक हतियार एबम प शम्ब्रक्षित इस्थान मक्वानपुर्को यो सिशाई पाणी गड़ी, यो गड़ी मां पुर्हा दरातातिक महत्तो का थोप्रइब बस्तो सुरक्ष् Jamie लह अंग्रेज तथा बंगाली सेना संग नेपाली सेनाले बीरता पुरुवक लडेर गोर्खाली फोज को बीर तालाई विश्चो ब्यापी बनावना शपलवाई को युटा लणाई को साक्षी चीशा पानी गडी तथा युकिनला जहां ततकालीन राजा पिर्थिवी नारैन शाहाको गोर्खाली फोजले बिविन्न युद्धा को समयमा सत्रुहर को आक्रमन बाट बसन तथा सुरक्षित तरिकाले प्रती रथ्या गर्न निर्मान गराये को गडी तथा किल्ला देश को अम्मुले निदी का रूपमा अईले पनी हेरन पाइन शा परा पुर्वकाल देखी अईले सम्मा कईू गडी तथा किल्लाहरू भदकी शक्ये का शन तर देश बर छरियर रहिका दुई सई भन्दा बडी गडी मद्धे यो गडी इतिहांस र बीर पुर्खावर को बीरत को साक्षी बनेर वशी राखे को शन चीशा पानी गडी कुनेई बेला दक्सिन छेत्रबाट काठमडो पस्ने निकई चलतीको नाका रएको छियो जा अईले पनी तेशताका निर्मान गरियेका थुप्रई पाटी तथा पुवा बिविन पुर्वाधार देखना सकीन शा अधेन अनुसार मक्वानपुर को चीशा पानी गडी इतिहास मा देशकेई सबीभंदा बेश्त ठाउं थियो देशको दक्सिनी छेत्रबाट नेपाल खालडो प्रवेश गर्नी महतुपुण नाका भहेकेई कारण यहां बन्सार रहाधानी केंद्र कारागार लगायत अधेन अनुसार मक्वानपुर कारी अड्डा हरु थी। 2024 साल सम्म छेत्रिय कारागार का रुपमा संब्रक्षित पुरानो कारागार भवन का केही हिस्षा अईले पनी यही गडी परिशर को गारी भित्र देखना सक्विन्छा। 2024 साल सम्म छेत्र देखिको इतिहांस भोके को गडी प्रमसह वगनावसेश्मा परिनत उंदै गाये को छो। एशको सम्रक्षिन मा जिम्मिवार बन्नुपर ने पुरा तत्तो विभाग नेपाली सेना प्रदेश सरकार अथबा भिमफेदी गाउंपाली काले उचित पहल अजईपनी गर्ना सके को छाई। बर्षाउं देखी बिना तलब अनि सुविदा भिमफेदी का मान बहादूर पाउडेल अईति हांसिक सक्ति पीठ भाईरप मंदिर को कुजारी बनेर पुरे गडी को रेख देखमा खटी राखे काचन जसलाई राजजेले बर्षाउं देखी एक रुपियां दियेको साई अजय दायो के भायो के भायो के भायो ओजयानमा परे उनान साथी तीर संमन्च नी पाच बट नहीं देख बाऊचा बने जब यह संखले काल चनी वबाय। लाग। बवाय। बवाय। यह दुन्या को आयो अन्तिदेखर अधेले मेन्या ममांचे पुगयना इया कूंची नेपाल सरकार को तर्म बाट नेपाल कई तराई छेत्र अता भारत मा जाने नेपाली का लागी रहादानी जारी गरने अनी भारत लगायत का मुलुक बाट नेपाल आयका तिर्थ यात्री को प्रभेश आग्यां बितरन गरने तथा बन्सार एबं राजसो संकलन गरने इस्तान थियू चिशा पानी गरी जहां सक्ति आर्जन का निम्ती पिर्थिबी नारेंशाहा अनी ततकालिन राजा महराजाले विशेश आरादना गरने प्रसिद्ध भेमसेन मंदिर को पीठमा पिर्थिबी नारेंशाहाले इद्धको समवाईमा चलायको यूटा अईति आशीक तोप अईले पनी घेर ना सक जशको अगिलतीरको भाग पिर्थिबी नारेंशाहाको पाला देखी बंद अवस्नामा चा मंदिर को जिना बनी शक्यको भवन भित्र दुईशे बर्ष देखी अलपत्र विशाल तोप का गोला अनी बारूद छरपस्ठ देखने सक्की चा 2018 साल अगिशम मा नेपाल मा 35 मात्रे जिल्ला रहेको बेला हालको चिताउन औनी मक्वानपुर जिल्ला समेत लाई चिशापानी गडी जिल्ला का रूप मा लियें थियो यही चिशापानी गडी का नाम मा जिल्ला नामा करन हुदा यो अईतिहासे गहिमसेन मंदीर मा दरभार बाट विशेश बली पुजा चल थेओ इनकी यो गडी मा रहेको सबी भंदा ठूलो यहुटा तोप को सकती र एस संग जोडियेको मिथक आफई मा रोचक मानी छा जुन तोप ततकालिन समय मा राज दरभार मा लियाएरा राखना खुजदा राध को समय मा चितलांग बाट आफई फरकियेरा यो भंदीर परिशर मा यो तोप आई पुगेको अनि तेश पचे कसे लेपनी हाँ बाट हल्लाउना नो शकेको बिश्वास मा रोची तोप आई बाट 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 हो परे एला मानेंच काली कुरूप ले यो काली यो जुह बाट लडाई करे जीते अबडे कि बीटी स्वाताय है यहाँ बाट नि काली राली बड़ी सभीह भाणे चान्न नो तुलू ठुलू रीचन जीती सगेवासे के बाट छे रा त्रफ्ट रगर है कि अगार नाय जोट intentions, आग बयलक मोर मुनाइ लग्ह ब Lis यित्रौर मुनमे Б訊 जाय। अए लो समय को, आगर मुनमे का जोग सब्सक्ताौ भाली को, ग्वश क्यों थå गॉ अग्गर कि लादी नेयुप से ले काईना के अगए. वन्हें को पाता लिए बेता हैं, बेगा से दोला आख जानी पुरी धिए। जरे समय पच्छिजें फेरी लाली सुटाई भशी ताय बेशी काली लिए। पर अबण भण को और उ भण भण वह उन्हाले लागान देह लिए जितलांग जितलाम पुरी आये, सबे पल्टाम और खाना कीमा खाये, थगलाये, सुथी ब्याना पहा तुप तानोंबना तुप छाये ना तुप छाये ना जानस मेरी चीशा पानी गड़ी मा तुप देखे रहे आच्छू उई नाई चाथ तुप तापर सराशा गड़ी आनुश्प छाये नाई तुप छाये नाई इतियांस अनुशार यो गड़ी विक्रम समत 18-1 मा निर्मान भायको हो लेखोट अरुमा उडलेक भाय अनुशार 18-1 साल मा मक्वानपुर का सेन राजा को पहल मा नजी कई का महत गाउं का बासिन्दाले गड़ी को निर्मान गरेका थी जति बेला गड़ी निर्मान मा खटिये का हरूले दिन को 3 पैसा ज्याला बुथे पछी नेपाल राज्य एकी करण को समभाई मा पिर्थिबी नारेन शाहा को पाला मा यो गड़ी पुनर निर्मान भायो तिहां सनुषार उपत्ते का बिजेगर्न पिर्थिबी नारेन शाहाले यही चीशापानी गड़ी औनी चंद्रगिरी गड़ी को प्रयोगरेका थी गोर्खाली लाई हन्ना आयका अंग्रेज फाउज लाई गोर्खाली फाउज ले यही गड़ी बाठ लखेटे पुछियो चीशापानी गड़ी मा अईले पनी तोप गोला एत्र तत्र शरिये का चन किल्ला भित्रराई को दुरलब काली तो अकासे तोप लगायेत का युद्ध सामागरी हरू शरपस्ट देखी चाप इतिहां समसार काली तो नेपाल अंग्रेज युद्ध को बेला सन अठारसे चौद देखी सन अठारसे शोर को समय अर्थात बिक्रम सम्मत अठारसे एकहत्तर देखी अठारसे तीरतर को समय मां देशको शुरच्छा का लागी यहां राखियेको सबेबंदा ठूलो तोप देशको बेगलाई तिहां सा मक्वानपूर गडी, सिंदूली गडी जस्तेई यो गडी पनी यो छेत्र भायर आउने अंग्रेज सेनालाई लखेटन का लागी निर्मान भायको थियो जहां जंग बहादूर राडाले चलाईको और को विशाल तोप गडी को खुला चवर मा बर्षों देखी अलपपत्र राखियेको छो जुन तोपले तेती बेला पोखरा सम्म सही निशाना लगाउने गरेको तेती हां सा नेपाल अंग्रेज उद्धमा प्रएग भायको यो गडीमा हेटोंडा, रात माटे, भिमफेदी, पथलाईया अनि सरलाईको बागबती सम्म मार अन्ने चिमता का तोप समेत खुला कास्मनी चवर मा अलपत्र मिलकाई येको शा इति हां सनुषार यो गडीमा हार खाये पची अंग्रेजी फोज तेश बेला शिम बन्जयांको नाका हुदई काटमंड उपत्तेका प्रवेश करन खोजे को थियो पची ततकाल सुगोली संदी महस्ताक्षेर होने बातब्रन बने पची अंग्रेज हरुले नेपाल भमीच हाडेर गये अन्य यो तोप अलपत्र पर्यों यो गडी तेशय के उठा साक्षी हो चीशापानी गडीको मुख्य आकर्षन यो काली तोप यो दको समय मा जम्मा एक पटक मात्रै यो तोप प्रयोग मा आयको इती हास्षा किनकी यो अत्तेंते थूलो आवाज का साथ बिस्पोर्ट उने सकती साली हत्दी आर हो यो तोप पड़काँदा यो किल्ला ओर पर रहेका गर्ववती मैला को गर्वमा समेथ असर पाले पाशी लाम शमय यो तोप प्रयोग मे आये तरपाशी गर्ववती मैला अले योतोप सुना उधाईना यो ओर पर जाना उधाईना भन्नेक इमधन दि श्तापिडभाु प्रभको मंदीर मां मैलालाय प्रभेश निशेद गरीयेको दशकों वितेको चा। एसको बेगले मानने पाचा। यो तो पर परकी परकी दाहरी चे दे गाई, बाहरा, भईशी, मांचे जदी चेनी गरव अधी छानी। सब यो परकी दाहरी सब गरव बतान। गरवटन वागो माने, जिट भाया परकी, यो तो पर कारान अनो निचा माया चेर दाहरी चेर दोगा। लिट लगभेहल डिरापन उतर्म शकों चेर खालाय, बवारा ब्वारा भेशी जब धिजूकों सब आराय, जोक्ता मैलाली। प्रदेश को रादानी हेटोडा बाट करीब 29 किलोमीटर उत्तर मा परने चिशापानी गडी मक्वानपूर को पुरान उसद्रमकाम भीम फेधी बंदा केही माथी अनि देवराली डाणा को थोरी तला अबस्ती चा नेपाल एकी करन अंग्रेज को उपनी बेश का बिरुदको युद्ध मा प्रएक भायको युगडी लावो समय काठ्मडो प्रभेश करने मुख्य नाका का रूप मा प्रचलन मा आयको छिए। दर दो हेजार अठारा साल पची बने युगडी एकाए ओजिल मा परे। नेपाली सेनाले मावबादी सस्त्रिद्ध को समय मा युगडी छाडे रहिए। आपने गौरपपुन एतिहांसलाई नेपाली सेनाले समयत बेवास्ता गर्न थाले पची चिशापानी गडी संगई एतिहांसिक बड़ा हाकिम को भवन पुराण भीमफेदी कारगार बट्टुक बहिरपको मंदीर सबई सम्रेक्षेन को पर खाईमा अलपत्र बन्न पुग योच चिशापानी गडी को अरको विशेषता यहां रहेका तोप नहीं हो जहां देशकाई चर्चित 3.8 तोप मदे 2.8 तोप गडी छेत्रमा अलपत्र चन एर न सक्वेला युद्धमा प्रयक भईको देशकाई चर्चित काली तोप लाली तोप औनी आकाशे तोप मदे ल सम्रक्षेन गरेर राकी एको छो तोप राकाशे तोप चिशापानी गडी भित्र एशरी अलपत्र चारी जिएको छो अईले भिमफेदी गाउपाली काले गडी छेत्रको ब्रिहतर विकास का लागी जण्डए 30 करोड को योजना अगी बड़ा आयको छो गाउपाली का संग युक्त प्रबेश द्वार बंदैशा थिशापानी गडी छेत्रको करीब 4 बिगहा छेत्रफल मा कमपाउन वाल बनी राखी एको छो यही छेत्रमा आकर्षक नेपाल को नक्सापानी बंदैशा यही छेत्रमा रहेको 2014 फीट गईरो इनार पुना निर्मान तथा सम्रक्षे सर्षफाय को काम चली राखे को छो 2014 फीट गईरो रहेको विश्वास गरियेको यही इनार मा पिर्थिवी इनार हैनी साहा को पाला मा युद्धकाल मा राज्ये का विरुदमा गद्दारी गरने अथबा प्लक्रा उपरेका दुस्मनला इल्याहिरा फासी दीने गरियेको छ आले ए सगी यहां पईदल मार्गा निर्मान गरी सके को छा। संब्रक्षन का लागी घेरा बार को निर्मान काम लगभग लगभग सकी एको छा। तीन वटा इतिहांसिक स्वला बाद निर्मान गरने गडी वरी परी आकासे पानी जम्मा होने पंद्र फिट गईरो इनार संब्रचना हरू पुना निर्मान गरने पुरानाव चेक पोस्ट जहता संब्रचना लाई प्राता तिक रुप में पुना निर्मान गरना अईले भ को कर दो कर दो